प्याज खाने से सेहत को कई फायदे होते हैं, ये तो आप जानते ही होंगे, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि प्याज के छिलकों का प्रयोग त्वचा की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जा सकता है? आइए जानते हैं कि प्याज के छिलके कैसे आपको सेहत और सौंदर्य लाभ दे सकते हैं। जल जाने पर, त्वचा का कोई हिस्सा जल जाने पर प्याज का अंदरूनी भाग आधा प्याज काटकर जले हुए हिस्से पर रगड़ें। इससे न केवल आपका दर्द कम होगा बल्कि इन्फेक्शन बढ़ने का खतरा भी कम होगा। डिटॉक्स। प्याज बैक्टीरिया को सोखने का कार्य करता है, इसलिए त्वचा के किसी भी हिस्से पर प्याज को रखकर आप इन्फेक्शन और हवा के माध्यम से इससे फैलने वाले खतरे को भी कम कर सकते हैं। दाग धब्बे। प्याज के रस युक्त छिलके में हल्दी डालकर इसे चेहरे पर लगाना या फिर प्याज के रस में हल्दी डालकर इसे चेहरे पर लगाने से दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। दंश। किसी कीड़े मकोड़े या मच्छर द्वारा काट लेने पर काटे गए स्थान पर आधा प्याज काट कर लगाएं। ऐसा करने से दर्द और सूजन कम हो जाएगी और जहर भी निकल जाएगा। कान का दर्द। प्याज आपके कान के दर्द को कम करने में भी काफी मददगार साबित हो सकता है। प्याज को काटकर कान पर रात भर लगाकर रखें। इससे कान का मैल भी आसानी से निकल जाएगा और दर्द भी कम हो जाएगा। बुखार। अगर आपका शरीर बुखार से तप रहा हो तो रात को सोते समय प्याज का एक स्लाइस पैर के तलवे पर रखकर मोजे पहनकर सो जाएं। निश्चित तौर पर यह उपाय आपको चमत्कारी साबित होगा। गला खराब। गला खराब होने की स्थिति में प्याज के छिलकों को गर्म पानी में डालकर या उबालकर प्रयोग करना काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। गले की समस्याओं में प्याज की यह अनोखी चाय बेहद लाभकारी होगी। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे Taaza health यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।